नमस्कार प्रियमित्रो फिर एक बार बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का DSR जोन में मित्रो किनी दो व्यक्तियों के बीच कोई भी दो इनसान हो पुरुष हो इस्त्री हो अगर उन दोनों के बीच आप लड़ाई करवना चाहते हैं नफरत डालना चाहते हैं मित्रो बहुत ही शक्तिशाली बहुत ही ताकतवर थोड़ी सी हल्दी के द्वारा होने वाला एक शक्तिशाली उपाय आज हम आपको मताने जा रही हैं जिसे आप कि नहीं दो व्यक्तिशाली लिए कर लें दोनों के बीच मित्रो ऐसी भेंकर लड़ाई होगी कि वो जानवरों की तरह एक दुसरे से लड़ेंगे मित्रो बहुत ही शक्तिशाली उपाय हैं उपाय को पूरे विश्वास से करें किसी भी दिन किसी भी समय आप ये उपाय कर सकते हैं आपने क्या करना है अपने हाथ पेर एक बार अच्छे से धोकर आप किसी भी स्थान पर दक्षन दिशा की और मुक करके बैठ जाएं कोई भी आसन कपड़ा चौक अपने नीचे बिछा लें मित्रो आपने अपने साथ थोड़ी सी हल्दी आधा चम्मच एक चम्मच के करीब हल्दी किसी भी कटोरी प्लेट आधी में रख लें बिल्कुल बीचों भी चुसे से रख दें और साथ में अपने रखें थोड़ा सा पानी आधे से भी कम ग्लास पानी आप रखें कांच का बरतन हो स्टील का हो किसी भी धातू का हो आप कोई भी ग्लास ले ले आपने पानी अपने पास रखना है पानी वही होना चाहिए जो पीने वाला पानी होता है, पीने योग्यों मतलब, साफ पानी मितरो, और उसे अपने दाइं और रखें, दाइं और रखकर आपने मितरो क्या करना है, यानि सीधे हाथ की तरफ रखें, cambi pię, बिलकुल अपनी अंगूठे merem अंगलियों से पानी में डुबाएं और सामने की और अपनी बाई और अपनी दाई और अपने पीछे की और थोड़ा थोड़ा पानी गिरा दे जहां आप बैठी है थोड़ा थोड़ा च्छेड़क दे हाथ से और उसके बाद जो हल्दी आपके सामने रखी है मित्रो उस और उसके बाद मित्रो आपने एक मंत्र का तीन बार उच्चारण करना है उन दोनों व्यक्तियों को सोचते हुए जिनके लिए आप ये उपाय कर रही हैं आपने ये मंत्र बोलना है मंत्र को आप तीन बार बोलें तीन बार उच्चारण करें और उसके बाद जो थोड़ी सी हल्दी आपके हाथ में हैं उसे उसी कटोरी या प्लेट जिसमें भी आपने हल्दी रखी है उसी में वापस डाल दें और जो ग्लास आपके बगल में रखा है दाइं और उस ग्लास को अपने सामने रखें एक बार उपर से दाइं हाथ से उसे ढखें और उसके बाद यही मंत्र तीन बार और बोलें तीन बार और आप इस तरीके से बोलें अमुकस्य के इस्थान पर मित्रो आपने दोनों ही इनसानों का नाम लेना है दोनों वेक्तियों का नाम लेना है उन्हें सोचते होगे हाथ अटायां दायां उसमें से आपने थोड़ असा पानी तीन चार बून खलास से ही सीधे आपने हाथ नहीं चुलाना है उस कटोरी या उस प्लेट जिसमें आपने हल्दी रखे है teu उसके उपर गिरा दे है उसके बाद ये हल्दी जो आपके पास है उसे ले कर यानि उस प्लेट को ले कर आप घर से बाहर जाए हैं कर आसकते हैं खालिस्थान पर अगर ना ली हो तो बहुत अच्छी बात है ना हो तो आप सौक Cuba बी डाल सकते हैं उस पाने को ये उपाए मित्रों आप कर ले आपका ये उपाए करते ही वो दोनों लोग जिन के लिए ये उपाई आप कर रहे हैं आपस में भीड़ने लगेंगे उनमें उसी समय से लड़ाई हो जाएगी आपके देखते ही देखते एक घंटे के भीतर उनके बीच भेंगर दरार पड़ जाएगी और वो दोनों लोग इतनी नफरत एक दूसरे से करने लगेंगे कि एक कि शक्लतक बढ़ दास्त करना गवारा नहीं समझेंगे तो मित्रो ये है उपाई यदि आप इस उपाई को कर लेते हैं तो किनी दो व्यक्तियों को आपस में लड़वा सकते हैं बिढ़वा सकते हैं बेवज़ब ये मतलब आप ये उपाई किसी के लिए ना करें आप सभी गया मित्रो अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी खयाल रखें अपना खुश रहें हमश्कार